साइज की वीडिए करेंगे बैकिंग की बारे में तो बैकिंग क्या होती है इमस्क Penis के लेटीटर फ्लावर बड्स आर कवरड वीदर बटर पेपर इमस्क लेट动 प्लावर इमस्क लेटरड फ्लावर क्यों कहते हैं कि जब किसी flower में enter को remove कर दिया जाता है उसको emasculated flower कहते हैं तो emasculated flower buds are covered अब उनको क्या किया गया है उनको covered कर दिया गया एक flower से यहाँ पर यह stigma style every part और यह enter हो गया अंदर वो काट के हटा देना ही emasculation कह राता है और इसके बाद क्या किया गया इस पर यहाँ से सारे जो enter हटा दिये गया है फिर इसको butter paper से cover कर दिया गया किसलिए cover कर दिया गया to prevent contamination of its stigma with unwanted pollen grain इसलिए कि किसी दूसरे plant से कोई दूसरा pollen grain यहाँ पर इसके अंदर ना जाया गर चला जाएगा तो further जाएगा तो इसी वो रोकनी के लिए किया जाता है emasculation कि enter को हटा दिया गया, remove कर दिया है यहाँ से ताकि कोई दूसरे plant का जो enter है वो यहाँ पर stigma पर ना आए अब वो कैसा भी हो सकता है contamination मतलब कि उसको infect करना हो सकता है कि वो इसको करने का मकसद यही होता है baking का कि यहाँ पर हमने उसको ढग दिया और जिसको भी हम नहीं चाह रहे हैं खराब या अच्छा कोई भी pollen दूसरे plant से ना आए और हम क्या करेंगे कि जब हमको अपना मंचाहा plant से हमको pollen grain लाना होगा तो वहाँ से brush के through हम यहाँ पर इस back को हटा करके यह जो butter paper इसको हटा करके यहाँ पर रख देंगे contamination मतलब खराब के लिए बोल रहा है कि कोई भी खराब जिसको हम unwanted जिसको नहीं चाहते हैं वो pollen grain stigma पर ना आए और इसी को bagging कहा जाता है इसी process को bagging कहते हैं कि हमको अपने किसी plant में माली जिए कोई plant है और उस पे fruits या फल्स बहुत अच्छे हो रहे हैं ठीक है और वहीं पर एक दूसरे plant है उस पे fruit और फल अच्छे नहीं हो रहे हैं एक ही species के कोई भी ले ले अमरूद ले ले आम ले ले तो अब क्या करते हैं जिसमें खराब fruits हो रहे हैं हम चाहते हैं कि उसमें भी अच्छी quality के fruits हो तो उसलिए क्या करेंगे उसके enter को हटा दिया remove कर दिया उसको bagging कर दिया उसके बाद जो जो अमरूद का जो plant था दूसरा जिसमें मिठे फल हो रहते हैं बहुत जादा फल हो रहते हैं तो वहां से polygrain लाएंगे इस cover को हटाएंगे और यहां पर डाल देंगे और इसमें बाद foundation करवा देंगे तो इसी को bagging कहते हैं प्रोसेस कराने के